हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं बेटा आपकी जो है readingcampaign की Activitysheet यानी pathanabhiyan की gatividhi patrak के बारे में, जो Kaksha 6 से लेकर 8 तक की है। और ये जो worksheet संख्या है ये आपकी है 30, ठीक है। और याद रखिएगा आज की डेट है 22/2/2022 है। और यहाँ पर आपको अपना नेम लिखना है, यहाँ अपनी टीचर का नेम लिखना है। और इसे प्रारंभ करने से पहले बता दूं कि आप सभी डेली, वीकली, मंथली बहुत सारे प्राइसेस को हमारे यहाँ जीत सकते हो। बस उसके लिए आपको करना क्या होता है, आपको उसके लिए करना होता है वीडियो को लाइक, चैनल को कर लेना होता है सब्सक्राइब, फुल वीडियो को वॉच करके क्या करना होता है, कमेंट करना होता है और इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना होता है। अगर आप ऐसा करते हो तो आप में से कोई 3 लक्की विनर होंगे जिन्हें वीकली प्राइस दिया जाएगा और 3 होंगे जिन्हें मंथली प्राइस दिया जाएगा। और मंथली प्राइस में पता है क्या है, स्मार्ट वॉच हमारे यहाँ मंथली प्राइस में है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। इसमें दिया गया perimeter. किसके बारे में हम लोग जानेंगे? Perimeter के बारे में जानेंगे। Some friends are playing in a garden. कुछ दोस्त थे जो गार्डन के अंदर खेल रहे थे। Suddenly Ritu see a snake, और अचानक से रितु ने क्या करा, एक स्नेक को देखा। Moving around the square ground, एक स्क्वायर ग्राउंड के चारों तरफ जो क्या कर रहा था बेटा, मूव कर रहा था। She start with a conversation other as follow, दूसरों के साथ उसने क्या करा, कंजर्वेशन स्टार्ट करा, ठीक है। Ritu look at the snake, Manu no it is not a snake it is a सर्प, ठीक है। तो मानू क्या कहता है, ये स्नेक नहीं है जबकि ये क्या है, सर्फ है, ठीक है। Pinky I think it is a सांप, ठीक है। पिंकी कहती है ये एक सांप है। कुंदन क्या कहता है, कुंदन कहता है कि I think it is सर्फ, ठीक है, स्नैप। तो जीत क्या कहता है, it is a सांप। रेहान इट इज़ अ, ठीक है, संप। तो रिया कहती है I do not know, मुझे नहीं पता ये क्या है। Let go to the school, चलो स्कूल चलते हैं। And ask the teacher, the teacher said the correct, you correct. चलो टीचर से पूछते हैं जो तुम्हें क्या है बिल्कुल करेक्ट बताएगी कि ये क्या है, ठीक है। इसके बाद there are different name snake in different language. Teacher ने कहा डिफरेंट डिफरेंट नेम होते हैं, ठीक है, और डिफरेंट डिफरेंट नामों से जानते हैं हम लोग डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में किसको, स्नेक को। तो बच्चों टीचर ने क्या बताया, टीचर ने कहा सांप हिंदी में कहते हैं सर्प, संस्कृत में कहते हैं स्नेक, इंग्लिश में कहते हैं सांप, पंजाबी में कहते हैं सर्फ, भोजपुरी में कहते हैं, और संप जो है किस में कहते हैं, उर्दू भाषा में कहते हैं किसको, सांप को।
We use different languages commonly, हम डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज में कॉमनली यूज़ करते हैं। The language used commonly called mother tongue, और जो कॉमन लैंग्वेज यूज़ करी जाती है हमारे द्वारा वो मदर टंग कही जाती है। Find out above the mother tongue, और ऊपर आप मदर टंग क्या है, अबाउट योर मदर टंग, आप अपनी मदर टंग को फाइंड कर सकते हो। तो देखो जैसे आप दिल्ली के रहने वाले हो, दिल्ली में मैक्सिमम लोग हिंदी भाषा बोलते हैं। जैसे उत्तर प्रदेश में देवनागरी भाषा बोली जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से कई भाषाएं बोली जाती हैं, ठीक है। मेनली हम लोग जो है उर्दू भाषा का नहीं, हिंदी भाषा का प्रयोग करते हैं। Then the teacher explain them, teacher ने एक्सप्लेन करा कुछ। Length of the boundary is closed figure called perimeter. उन्होंने कहा एक क्लोज्ड फिगर, ठीक है, एक बंद फिगर की जो लेंथ होगी पूरी बाउंड्रीज की, उसे क्या बोला जाएगा, उसे perimeter बोला जाएगा। The length of boundary of the ground is also its perimeter. कहने का मतलब है जो ग्राउंड के चारों ओर बाउंड्री खींची है उसकी जो लेंथ होगी वो उसकी क्या होगी बेटा, वो उसका perimeter होगा, ठीक है। इसके बाद length of each side of ground is 20 या 200 मीटर। हर साइड का जो ग्राउंड की लेंथ होगी वो 200 मीटर की होगी। And therefore the perimeter is 800, और जो perimeter होगा उसका वो क्या होगा, 800 होगा। Measure the perimeter of figure, ठीक है, count the line along the board, each square has 1 centimetre length. आपको नीचे जो दिया गया है इसका perimeter कैलकुलेट करना है, तो आप क्या करोगे, पहले एक काम करोगे, इसके डायग्राम को बना लोगे जैसा ये डायग्राम बना है, और इसे कैलकुलेट करके लिख दोगे। क्वेश्चन क्या लिखोगे, क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ, 2 मिनट को बता रहा हूँ, ठीक है। आप उस क्वेश्चन को लिखोगे। क्वेश्चन क्या हो जाएगा, पहला तो क्वेश्चन आपका हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक, फिर फिगर 1 बनाओगे और इसे कैलकुलेट करोगे। देखो भाई इसकी जो आपकी लेंथ निकल कर आएगी वो कितनी निकल कर आएगी, तो आप देखोगे यहाँ पर लेंथ कितनी आ रही है। देखो अगर हम इसको काउंट करते हैं, हमसे कहा गया है जितने भी बॉक्स हैं सबकी जो लेंथ है, ठीक है, वो क्या कहलाएगी, 1 सेंटीमीटर का एक स्क्वायर है। तो देखो इधर वाली ये 1, ये 1 और ये 1, कितना हो गया, 3 हो गया। इधर 1, इधर 1 और ये 1 और ये 1, कितना हो गया बेटा, 3 3 4। तो देखो लेंथ ऑफ ये क्या है, एक रेक्टेंगल है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है, perimeter. एक काम करो यहाँ लिखो perimeter, थोड़ा सा इसको मोटा करते हैं जिससे आपको समझ में आए, perimeter ऑफ रेक्टेंगल, बराबर कितना हो जाएगा, perimeter ऑफ रेक्टेंगल होता है टू एल प्लस बी होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एल कितना है, अगर एल की बात करेंगे तो आपको दिख रहा होगा one plus one plus three, ठीक है, और बी कितना है one plus one plus four यानी फोर, टू ब्रैकेट में थ्री प्लस फोर ब्रैकेट वन कितना हो जाएगा two into seven is equal to कितना हो गया सेवन सेंटीमीटर। आप इसका उत्तर लिख दोगे इस वाले डायग्राम का, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया गया है। तो बेटा अगला क्वेश्चन देखो दिया गया है, देखो यहाँ पर वन और ये वन, ठीक, ये one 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 one, तो कहने का क्या मतलब है, देखो यहाँ भी हमें क्या पता करना है, यहाँ भी पता करना है लेंथ ऑफ रेक्टेंगल, ठीक है। तो लेंथ ऑफ रेक्टेंगल एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो देखो यहाँ पर लेंथ ऑफ रेक्टेंगल बराबर फिर क्या हो जाएगा, देखो यहाँ हो जाएगा, अ, perimeter, perimeter ऑफ रेक्टेंगल, एक रेक्टेंगल का perimeter अगर आपको निकालना हो, ठीक है, रेक्टेंगल बराबर कितना हो जाएगा टू ब्रैकेट में एल प्लस बी। देखो एल यहाँ से कितना है, एल यहाँ से निकल रहा है, ठीक है। देखो ये लेंथ हो जाएगी, लेंथ हो जाएगी टू, ब्रेथ यहाँ पर कितनी हो जाएगी, देखो ये ब्रेथ है, ठीक है, या फिर हम बोल सकते हैं एल यहाँ पर कितना हो जाएगा, एल हो जाएगा यहाँ पर छः, ब्रेथ हमारी कितनी हो जाएगी वो हो जाएगी टू, तो बराबर कितना हो जाएगा टू ब्रैकेट में सिक्स प्लस टू कितना हो गया two into six, two into eight यानी बराबर सिक्सटीन सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन आपको दिखेगा इसमें ही क्या है, नेक्स्ट देखिए इसी का यहाँ पर बोला गया हमें क्या पता करना है, इस स्क्वायर करिए ये वाला डायग्राम बनाइए, ठीक है, और इस वाले डायग्राम का parimaap यानी perimeter क्या हो जाएगा, देखिए perimeter बराबर इसमें आ जाएगा, ठीक है, perimeter बराबर यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी सेंटीमीटर कैसे आएगा, देखो perimeter ऑफ स्क्वायर क्या होता है, perimeter ऑफ स्क्वायर होता है आपका, ठीक है, देखो फोर इंटू साइड होता है, क्या होता है बेटा, फोर इंटू साइड होता है, और इसकी एक तरफ की साइड कितनी है, देखो एक दो तीन चार और पाँच, पाँच सेंटीमीटर की, तो चार गुणे पाँच बराबर बीस सेंटीमीटर आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। गेम, एक गेम खेलते हैं। मटेरियल क्या चाहिए, एक डाइस चाहिए, ठीक है, and square titles, tiles of paper चाहिए एक सेंटीमीटर के for each pair of student, ठीक है, जितने स्टूडेंट्स होंगे उन सभी के लिए एक स्क्वायर डाइस के पेयर चाहिए, ठीक है। अब देखो इसके बाद क्या करना है इस गेम में, डायरेक्शंस क्या दी गई, students roll the dice and take them tile, ठीक है। रोल करना है डाइस को और टेक करना है क्या, टाइल्स को, ठीक है। और टाइल्स को टेक करने के बाद क्या करना है, arrange the tiles to make a, ठीक है, पॉलीगॉन। और उसको ऐसा अरेंज करना है कि वो क्या बन जाए, एक पॉलीगॉन बन जाए, ठीक है। फाइंड द perimeter, अब उसका perimeter पता करो। Do not take the shape, ठीक है, कोई भी शेप ऑफ पार्ट टेक नहीं करना है, because you will find them the figure and calculating new perimeter. और उस फिगर को फाइंड करके एक न्यू perimeter आपको कैलकुलेट करना है, ठीक। कंटिन्यू रोलिंग, अब आप कंटिन्यू इस चीज़ को रोल करते रहो। After each new roll number add the tile of to your current shape. जो करंट शेप होगी उसमें ही आप क्या करोगे, टाइल्स को ऐड करते चलोगे और फाइंड करोगे न्यू पैटर्न को। The first one who get perimeter 36, और जो पहले perimeter 36 पा जाएगा, ठीक है, विल विन द गेम, वो विन हो जाता है इस गेम को। कहने का क्या मतलब है, देखिए एग्जाम्पल के तौर पे अब आप समझिए अच्छे से। देखिए यू गॉट 3, अगर आपको 3 मिला, ठीक है, on the dice in the front of parallelogram. अब पैरेललोग्राम में क्या करोगे, आपका देखो perimeter क्या हो जाएगा 8। जैसे आपको 3 मिला, 3 मिला तो आपने 3 शेप्स उठाए स्क्वायर के और ज्वाइंट करके क्या कर दिया, perimeter के लिए यहाँ पर तैयार कर दिया। अब इसका अगर perimeter निकालोगे 1 सेंटीमीटर, 1 सेंटीमीटर 2 हो गया, ये क्या हो गया, ये 1 सेंटीमीटर 3, 1 सेंटीमीटर 4, 5, ठीक है, 6, 7 और 8, इस तरीके से हो जाएगा। तो कहने का क्या मतलब है, जितने आपके इसमें नंबर्स आएंगे, मान लो 3 आया तो हमने 3 उठा लिए, अगर ये 4 आता तो हम क्या करते, 4 उठाते, और 4 उठाने के बाद perimeter निकालते और उस perimeter को एक पेपर पे लिख लेते। जैसे अभी 8 आया तो 8 लिख लिया, 6 आया तो 6 लिख लिया। तो इस तरीके से ये गेम आप खेलोगे और जिसका 36 पहले आ गया वो विन हो जाएगा। तो इसे सिर्फ अपनी कॉपी पे आप क्या कर लोगे, जैसे का जैसा लिखा है वैसे का वैसा ही लिख दोगे, इसमें और कुछ नहीं करना है, ठीक है। ऊपर वाला क्वेश्चन ये वाला करना था आपको कॉपी में, ये मैंने करवा दिया। अगर आपका मन है तो ये यहाँ से यहाँ तक ऐसे का ऐसा ही कॉपी में लिख दोगे, ठीक है। बस आगे आपकी worksheet क्या होती है, यही होती है समाप्त। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताइएगा, वीडियो लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करिएगा। धन्यवाद बच्चों।